असलाम अलेकुम हुशामदीद हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम यह प्राइस मीटर डील 1200 का मॉडल है तो इसकी हम सेटिंग करेंगे सबसे पहले इंडिकेटर को आन कर लेंगे वेट आपके पास मुझूद होना चाहिए 5 kg 10 kg या जितना भी आपके पास मुझूद हो जीरो हो गया है इंटर का जो बटन है इसको अपने 10 सेकंड के लिए दबा करें पांच सेकंड के लिए दबा करेंगे एक दो ती चाहिए कोड़ा आ गया है कोड़ा आपने इसका 25-60 दबाएंगे प्रिंटर दबाएंगे 10 g चलाना है आपने है यहां पर अकर 10 ना हो छोड़ लिखा हो तो यहां पर दस करते हैं हम दुबारा दस कर देते हैं ठीक है इक ग्राम्स है कम मसकम 10 g चलेगा फिर हम इंटर दबाएंगे इशारिया के आगे तीन 0 होने चाहिए डेसि ADP 0, इसको 0 ही रहने देना है, इंटर दबाएंगे, फाइल 1, अगर यह 1 पर रखेंगे, इसकी स्पीड ज्यादा तेज होगी, और 4 पर रखेंगे तो इसकी कम होगी, हम 2 कर देते हैं, ताकि इसकी स्पीड नार्मल रखेंगे, ठीक है, उसके बाद हम इंटर का बटन दबाएंगे, फिर कपैस्टी आजेगी, फिर हम इंटर का बटन दबाएंगे, यह 99 केजी पर सेट है, ज्यादा से ज्यादा 99 केजी, 99.999 ग्राम तक यह तोलेगा, ठीक है, उसके बाद आप फिर इंटर का बटन दबाएंगे काल जिरो आ जएगा फिर इंटर का बटन दबाएंगे स्पैन आ गया है फिर इंटर का बटन दबाएंगे इसके बाद आप वेट रखेंगे पांच केजी का उपर ये 99 लिखाव है इसकी capacity है टोडर भी है लिकिए है लेकिन हमने जो weight उपर रखना है हम वो लिख देंगे हमारे पास 5 kg है 5 इसके आगे 3 0 है इशारी के आगे 3 0 रखने होते है इशारी यह आपे आजाते है यह आगे ग्राम वाले 0 है फिर उसके बाद हम इंटर दबाएंगे कैलिबरेशन एंड होने वाली है यहां पर एंड लिखा गया लास्ट बार इंटर दबाएंगे इसके बाद इसकी कैलिबरेशन हो चुकी है पांच के जी पे यह सेट्ट हो गया है पंखा जाल रहा है हवासे 10-15 ग्राम ज्यादा बिता सकता है जीरो है वेट रखा उपर पांच के जी पूरा आ गया यह पंखे की वरास से दस क्राम ज्यादा बिता रहा है ठीक है पंखा बंद करके यह आप सेटिंग करें तो बितर सेटिंग होगी पांच के जी इंटर के बटन को पांच सेकंड के लिए दुबा के रखेंगे तो उसक कंडा जब जीरो जीरो हो जाएगा आपके पर स्वेट ठीक होना चाहिए रखेंगे पांच के जी पूरा बता रहा है ठीक है यह दस ग्राम जो पर आ रहे हैं इसकी अकाई चल रही है यह दस ग्राम अगर बता भी दिए तो पूल मसला नहीं है और पंखे की वरास से वैसे शुक्रिया नेक्स वीडियों तक अपना है याल रखेगा अल्ला हाफेज